नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi मंगलवार को पंजाब के मानसा पहुंचे और मूसा गांव में पंजाबी गायक Siddhu Moosewala के परिजनों से मुलाकात की। मूसेवाला के पिता और उनके परिवार से मिलकर Rahul Gandhi ने सिंगर की हत्या पर दुख जाहिर किया। उनके साथ पंजाब कांग्रेस प्रधान अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग और वरिष्ठ नेता प्रताप सिंह बाजवा भी मौजूद थे। Rahul Gandhi के दौरे को देखते हुए पुलिस ने मूसेवाले के घर के आसपास सुरक्षा कड़ी कर दी थी। बड़ी संख्या में पुलिस जवान तैनात किए गए हैं। हालांकि पंजाब दौरे पर आए कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi की सुरक्षा में बड़ी चूक सामने आई है। मानसा जा रहे राहुल का काफिला गलत रास्ते पर भटक गया। करीब 15 मिनट तक काफिला गलत रूट पर ही रहा। Rahul Gandhi चंडीगढ़ से सड़क मार्ग से मानसा पहुंचे हैं। 12 बजे राहुल मूसेवाला के घर पहुंचे। आपको बता दें कि Siddhu Moosewala मशहूर सिंगर होने के साथ साथ कांग्रेस पार्टी के नेता भी हैं। उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर पंजाब में इसी साल हुए विधानसभा का चुनाव भी लड़ा था। चुनाव के दौरान मूसेवाला और Rahul Gandhi की मुलाकात भी हुई थी। हालांकि इस चुनाव में मूसेवाला को हार का सामना करना पड़ा था। मंगलवार को ही अकाल तख्त के जत्थेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने भी Siddhu Moosewala के परिवार से मुलाकात की थी। इससे पहले अभी हाल में ही पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने Siddhu Moosewala के घर जाकर पीड़ित परिजनों से मुलाकात की थी। उन्होंने मूसेवाला के पिता को न्याय दिलाने का भरोसा दिलाया था। भगवंत मान ने कहा था कि अपराधियों की धरपकड़ जारी है, जो भी दोषी होगा उसे कड़ी से कड़ी सजा दिलाई जाएगी। उधर मूसेवाला हत्याकांड के सिलसिले में मंगलवार को भी 2 लोग गिरफ्तार किए गए हैं। इसमें से एक पर मूसेवाला की रैकी करने का आरोप है तो वहीं दूसरा हत्याकांड में शामिल बताया जा रहा है। पंजाब पुलिस ने सोमवार को संदीप उर्फ केकड़ा को गिरफ्तार किया था। केकड़ा सिरसा के कालावली का रहने वाला है। केकड़ा पर आरोप है कि मूसेवाला की हत्या से पहले वो मूसा गांव में ही था। केकड़ा मूसेवाला के घर उनका फैन बनकर पहुंचा था और उनके साथ अपनी सेल्फी भी खींची थी। मूसेवाला के घर से निकलने से पहले सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग वायरल हो रही है, जिसमें कुछ युवक मूसेवाला की थार गाड़ी के अगल बगल नजर आ रहे हैं। आरोप है कि इन युवकों में केकड़ा भी शामिल था। पुलिस की माने तो केकड़ा लगातार हमलावरों के संपर्क में था और मूसेवाला की हर मूवमेंट की खबर उन तक पहुंचा रहा था। पुलिस सूत्रों के मुताबिक केकड़ा ने ही शूटर्स को मूसेवाला के बारे में जानकारी दी थी कि वो थार जीप से निकल रहा है और उसके साथ उसके सुरक्षा गार्ड भी नहीं है। अब तक की जांच में मूसेवाला मर्डर केस में 8 शार्प शूटर्स के नाम सामने आए हैं। इसमें से एक की गिरफ्तारी हो चुकी है। इन 8 शूटर्स में 2 शूटर हरियाणा के, 2 शूटर महाराष्ट्र के और 3 शूटर्स पंजाब के रहने वाले हैं, जबकि एक अन्य शूटर राजस्थान का रहने वाला बताया जा रहा है और ये सभी लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़े हुए हैं। इनमें से पंजाब के तरन तारण का रहने वाला एक शूटर मनप्रीत सिंह मन्नू फिलहाल पुलिस की गिरफ्त में है, जिसे उत्तराखंड से गिरफ्तार किया गया है। बाकी 7 शूटर्स फरार हैं। खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉग इन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए janbhawanatimes. नमस्कार।